नमस्कार, मैं हूँ सोनम शर्मा। हमारे खास प्रोग्राम खेतीबाड़ी में आपका स्वागत है। खेतीबाड़ी में आज हमारे साथ है इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय से उद्यानिकी विभाग के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर घनश्याम साहू जी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम खेतीबाड़ी में।
जी नमस्कार।
हमारा आज का विषय है कि छत्तीसगढ़ में पपीते की खेती कैसे करें ताकि किसान अधिक से अधिक लाभ ले सकें। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि छत्तीसगढ़ में पपीते की खेती करने के लिए कैसी जलवायु होनी चाहिए, मौसम कैसा होना चाहिए और सबसे महत्वपूर्ण बात मिट्टी कैसी होनी चाहिए।
बहुत बढ़िया। सोनम जी, छत्तीसगढ़ प्रदेश में चूँकि पपीता एक वर्षीय फल है और पपीते एक वर्षीय फल होने के साथ साथ हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश का जो जलवायु है, जिसको हम लोग ट्रा ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल बोलते हैं, मतलब उष्ण और शीतोष्ण, मतलब उपोष्ण जलवायु वाला जो क्षेत्र है, ये हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश में चाहे सुदूर बस्तर का क्षेत्र हो, चाहे अंबिकापुर का पहाड़ी का क्षेत्र हो, संपूर्ण छत्तीसगढ़ प्रदेश में पपीते लगा सकते हैं।
जी। जी जी।
बात चूँकि आपने जलवायु का किया तो छत्तीसगढ़ प्रदेश की जलवायु जैसे तीन सीजन तो है ही है और गर्मी के दिन में अधिकतम 45 से सैंतालीस डिग्री तक जाता है, तो वही एक माह थोड़ा सा पपीते के लिए तकलीफदेह है। बाकी संपूर्ण ग्यारह वर्ष ग्यारह माह जो पपीते की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है।
जी।
बात मिट्टी की है सोनम जी, तो मिट्टी बलुई दोमट मिट्टी जिसमें पानी बिल्कुल ना रुके, ऐसे ज़मीन में पपीते किसान भाइयों को लगाना चाहिए।
जी।
और ये एक वर्षीय होने की वजह से ना काफ़ी कह दीजिए कि फ़ायदेमंद है, अच्छा प्रतिसाद किसानों को मिलता है, इसलिए पपीते की खेती किसान भाइयों के लिए वरदान साबित होगा छत्तीसगढ़ प्रदेश के लिए।
जी जी। डॉक्टर साहब, यदि मैं किस्मों की बात करूँ तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि यदि हमारे किसान भाई पपीते की खेती कर रहे हैं तो उन्हें पपीते की खेती के लिए किस तरह की और कौन-कौन सी किस्मों का इस्तेमाल करना चाहिए?
जी सोनम जी, ये बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है जो आपने वैज्ञानिक प्रश्न पूछा।
जी। हाँ जी।
क्या आता है कि छत्तीसगढ़ प्रदेश में जो देसी पपीते का बीज जैसे लगा देते हैं तो उसमें बोलते हैं कि नर फूल आ गया, मतलब वो फलता ही नहीं है। पपीता एक ऐसी पौध है जिसमें हमको गायनोडायसियस किस्में, मतलब नर और मादा फूल एक ही पेड़ में हो और उसमें निन्यानवे प्रतिशत फल आने की संभावना है हो, तो उन्हीं किस्मों को किसान भाइयों को लगाना चाहिए।
जी। जी।
और हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश के लिए चाहे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली से रिलीज़ है, पूसा नन्हा है, बहुत अच्छी किस्म है, हाइट भी कम है, गिरती भी नहीं है।
जी जी।
वो हवाएं जैसे चले गर्मी के दिन में तो बहुत सारे पपीते गिर जाते हैं लोड पपीते के फल के वजन से।
जी जी।
लेकिन पूसा नन्ना बहुत अच्छी है, पूसा ड्वार्फ बहुत अच्छी किस्म है। इसके अलावा रेड लेडी है, ताइवान है, सिलेक्शन वन है, हनी ड्यू है।
जी।
ये जो किस्में हैं हमारे प्रदेश के लिए बहुत ही उपयुक्त है। तो इन किस्मों को किसान भाइयों को लगाना चाहिए।
जी।
और सितंबर अक्टूबर का माह, चूँकि इस बार बारिश कम हुई प्रदेश में तो बहुत कम है, तो ऐसे परिस्थिति में पपीता एक वरदान साबित होगा, क्योंकि पपीते की फसल को बहुत कम पानी चाहिए।
जी, बिल्कुल, इस बार छत्तीसगढ़ में बारिश बहुत कम हुई है। जी।
तो ऐसी परिस्थितियों में किसान भाइयों को पपीता ज़रूर लगाना चाहिए। और किसान भाई याद रखें, जो किस्म मैंने बताया इन्हीं किस्मों को अपनाएं आप लोग, तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
जी। डॉक्टर साहब, पौधों को लगाने की एक अलग विधि होती है, तो जब किसान भाई पपीते की खेती कर रहे हैं तो कतार से कतार पौधे कैसे लगाएं और एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी कितनी होनी चाहिए?
बहुत बढ़िया। ये ऐसा है कि पपीता एक ऐसी फसल है जिसको बीज से हम लोग पहले पौध तैयार करते हैं और उसके बाद इसको मुख्य खेत में लगाते हैं।
जी।
तो किसान भाई, पपीता का बीज जब पका पपीता को हम लोग काटते हैं तो देखे होंगे कि पपीते के बीज लेटेक्स से ढका रहता है, मतलब लसलसा पदार्थ से ढका रहता है।
जी। जी। जी, जी।
कई बार किसान भाई गलती ये कर देते हैं कि लसलसा पदार्थ के साथ पपीते के बीज को किसान भाई सुखा देते हैं और उस पपीते के बीज में अंकुरण नहीं के बराबर होती है।
जी।
तो किसान भाई याद रखें, पपीते के बीज को हमेशा स्केरिफिकेशन हम लोग वैज्ञानिक भाषा में कहते हैं, रगड़ना चाहिए हाथ से या कपड़े में भर के रगड़ना चाहिए।
अच्छा, जी, जी।
नहीं तो जब बहुत अधिक मात्रा में पपीते के बीज हो तो टायर जो आता है, ट्यूब, ट्रैक्टर का ट्यूब हो या ट्रक का ट्यूब हो, उस ट्यूब में रख दें और दो चार लाठी उसमें मारे, तो उससे क्या होता है कि उसका जो डारमेंट सुस्तावस्था या सोया हुआ रहता है पपीते के बीज, वो बीज फिर अंकुरण के लिए तैयार होता है।
जी। जी, जी। जी, जी।
तो ये किसान भाई ध्यान रखें और पाली बैग में किसान भाई तैयार कर लें। पपीते के बीज से 45 दिन का जब थरहा हो जाए, उसके बाद किसान भाइयों को मुख्य खेत में जिस तरीके से आपने कहा कि दूरियां क्या होनी चाहिए, तो किसान भाई क्या करें कि दो मीटर कतार से कतार की दूरी और पौध से पौध की दूरी दो मीटर या पौन मीटर, मतलब एक दशमलव सात पाँच सेंटीमीटर की दूरी में अगर किसान भाई लगाते हैं तो इसको हम लोग सघन बागवानी कहते हैं।
जी, जी। जी, जी। जी।
तो इसमें क्या है, पौधों की संख्या काफ़ी अधिक मिलता है, तो उससे उत्पादन काफ़ी अधिक होता है।
जी, हाँ जी।
तो किसान भाइयों को दूरियों का विशेष ध्यान रखना चाहिए।
जी, जी। अ, चूँकि बीज की बात निकली है, इसलिए मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि हमारे जो किसान भाई हैं, बीज से पौधा कैसे तैयार करें, नर्सरी कैसे तैयार करें वो?
जी, तो वही है कि जब किसान भाई पपीते का बीज तो जैसे ले लिए कि लेटेक्स को हटा लिए, रगड़ लिए, उसके बाद किसान भाई क्या करे कि अच्छा अंकुरण अगर लाना है तो किसान भाइयों को काउ यूरिन में, गौमूत्र में अगर तीन घंटे पपीते के बीज को डुबाते हैं तो जो पपीते के बीज बीस बाईस दिन में आने आना है, अंकुरण होना है, वो सातवें आठवें दिन में अंकुरण में आ जाता है।
जी। जी। जी, जी। जी।
और किसान भाई क्या करें कि जब पाली बैग में मिट्टी एक भाग, एक भाग रेत और दो भाग गोबर का खाद भरे और उस पाली बैग में कम से कम डेढ़ से दो इंच गहराई में पपीते के बीज को डाल दें।
जी।
और ये किसान भाई देखते रहें कि कहीं पाली बैग में नमी अधिक तो नहीं हो रही है।
जी।
और दूसरा, जब पानी की कमी हो रही है तो हल्का पानी किसान भाइयों को डाल देना चाहिए।
जी, जी।
तो ये अंकुरण 22 से 25 दिन या अंकुरण तो हो ही जाता है, लेकिन 45 दिन का जब पौध तैयार हो जाए तब उसे मुख्य खेत में किसान भाइयों को लेके लगाना चाहिए।
जी, जी।
तो इस तरीके से किसान भाई पपीते के पौध तैयार कर सकते हैं।
जी, डॉक्टर साहब, आप और हम बेहतर जानते हैं और हमारे किसान भाई भी बेहतर जानते हैं कि अति किसी चीज़ की अच्छी नहीं होती है।
जी। जी।
यदि हम उर्वरक और खाद की बात करें तो जब वो गड्ढे खोदते हैं पौधे लगाने के लिए तो उन्हें कितनी मात्रा में उर्वरक और खाद का उपयोग करना चाहिए?
ये बहुत बढ़िया प्रश्न है सोनम जी।
जी।
आजकल क्या हो रहा है ना कि जैविक खेती की जो बात हो रही है, और पपीता एक ऐसी फसल है कि रासायनिक उर्वरक तादाद मात्रा में किसान भाई डालते हैं और उसके वजह से किसान भाई ये नहीं समझते कि कीड़े बीमारियां भी रासायनिक उर्वरक की वजह से आता है।
हाँ जी। जी, जी।
इसलिए क्योंकि स्वस्थ पौधे अगर होते हैं तो उसमें आक्रमण, अच्छी चीज़ को हर कोई खाना पसंद करता है, तो उसमें आक्रमण भी ज़्यादा होता है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो दो तरीके से किसान भाई पपीते की फसल और गड्ढे में खाद डालें। एक तो जैविक विधि को बताता हूँ मैं। जैविक विधि में किसान भाई क्या करें कि 10 किलो केचुआ का खाद किसान भाई डाले और नीम की खली और करंज की खली अगर है, और नहीं तो नीम की पत्ती भी किसान भाई अगर आधा किलो के आसपास पपीते जहाँ पे लगाना है वहाँ पे अगर डाल देते हैं तो वो पर्याप्त होता है।
जी। जी। जी।
इसके बाद किसान भाई क्या करें, नहीं के मात्रा में, मतलब कह दीजिए कि 200 ग्राम नत्रजन, 250 ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट और 200 ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास अगर रासायनिक खाद डालनी है तो।
जी। जी। जी।
नहीं तो किसान भाई क्या करें कि जैसे मछली का छिलका है, है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं फिश मिल, उसको किसान भाई डाल सकते हैं।
जी।
इसके अलावा किसान भाई क्या करें कि जैसे कह दीजिए कि और जो जैविक उर्वरक है, नाडेप का खाद है, आपका कह दीजिए कि पपीते के पौध के अगल बगल में दाल वर्गीय फसल किसान भाई लगा सकते हैं।
जी।
तो तमाम प्रकार के जैविक कृषि में भी किसान भाई कर सकते हैं।
जी।
काउ यूरिन का उपयोग कर सकते हैं, गौमूत्र का उपयोग कर सकते हैं।
जी, जी।
उसके बाद वर्मी वाश जो केचुआ का पानी है, उससे भी पपीते को काफ़ी अधिक फ़ायदा होता है।
हाँ जी।
तो जैविक विधि में ये करें और रासायनिक विधि में किसान भाई 200 ग्राम, 250 ग्राम, 200 ग्राम प्रति पौध के हिसाब से किसान भाई डाल सकते हैं।
जी। जी, जी। अ, डॉक्टर साहब, यदि हम उन्नत फसल लेने की बात करें, क्योंकि क्या होता है कि खेती तो सब करते हैं पर उन्नत फसल कुछ ही किसान ले पाते हैं।
जी। जी। जी।
इसकी मुख्य वजह होती है जानकारी का अभाव। यदि किसान उन्नत फसल लेना चाहते हैं तो उन्हें किस प्रकार का रख-रखाव करना चाहिए?
ये चूँकि बहुत महत्वपूर्ण है पपीते की खेती में ये प्रश्न।
जी।
क्या है सोनम जी, शुरू के अवस्था में पपीता में जैसे कहते हैं ना कि जड़ विगलन या तना विगलन, मतलब मिट्टी के पास गलन की समस्याएं होती है।
जी। जी।
तो किसान भाई प्रारंभिक अवस्था से मैं कुछ टिप्स बता रहा हूँ, इसको किसान भाई ज़रूर ध्यान रखें।
जी बिल्कुल।
सबसे पहले जब गड्ढे खोदे किसान भाई तो फफूंदनाशक दवा जिसको हम लोग ट्राइकोडर्मा कहते हैं वो ज़रूर डालें।
जी।
और पपीते के बीज को अगर काउ यूरिन से उपचारित करके करते हैं तो पपीते का बीज जीवाणु से भी और फफूंद से भी सुरक्षित हो जाएगा, क्योंकि काउ यूरिन में एंटी फंगल प्रॉपर्टी है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है।
जी। जी। जी।
इसके बाद क्या करें किसान भाई कि ट्राइकोडर्मा जरूर गड्ढे में डालें और बावजूद बारिश के दिनों में पौध के पास कभी भी पानी का भराव ना हो, ये चीज़ किसान भाई ध्यान रखें तो गलन की समस्या नहीं होगी।
जी। जी, जी।
दूसरी बात ये होती है सोनम जी कि कभी-कभी पपीते के पौधे में येलो वेन मोज़ेक वायरस का आक्रमण हो जाता है, मतलब पीला पत्ती सीरा रोग लग जाता है।
जी। जी।
तो किसान भाई इसके लिए चूसक कीड़े ना आए, इसके लिए क्या करें कि जो मीठा भुट्टा है या सामान्य भुट्टा है, पपीते के पौध के पूरे चारों तरफ, मतलब अगर घेरे में, हाँ, अगर 400 पौधा लगाया है तो उसके घेरे में अगर ये मीठा भुट्टा पौधा लगा देते हैं तो शकिंग जो चूसक कीड़े हैं वो नहीं जाते हैं और वाइट फ्लाई जो चूसक कीड़े हैं या एमेलोज जो इनके रिस्पॉन्सिबल है ये अंदर नहीं जाते हैं और येलो वेन मोज़ेक वायरस से पपीते को किसान भाई बचा सकते हैं।
अच्छा। घेरे से, घेरे में, घेरे में, जी। हाँ जी। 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 जी।
और कुछ चीज़ें ये होती है कि अधिक चीज़ें जैसे पानी ज़्यादा नहीं डालना है और समय-समय पर किसान भाइयों को नीम बेस्ड या करंज बेस्ड जो जीवामृत है, ब्रह्मास्त्र है, इन सब का उपयोग करके किसान भाई पपीते के पौधे को सुरक्षित रख सकते हैं।
जी। जी।
तो इस तरीके से पपीते की खेती बहुत फ़ायदेमंद है छत्तीसगढ़ प्रदेश के लिए।
जी। अ, डॉक्टर साहब, एक बात कि अ, आम के आम गुठलियों के दाम, ये पपीते पे बहुत, पपीते की खेती पर बहुत कारगर सिद्ध होता है।
जी। जी।
मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि हमारे जो किसान भाई हैं, अ, पपीते की खेती तो उन्नत फसल ले ही, साथ ही से पेपेन कैसे प्राप्त करें जिससे उन्हें अधिक से अधिक लाभ हो सके?
जी, चूँकि पपीते से पेपेन लेना मैं कहूँ कि ये बाई प्रोडक्ट है तो अतिशयोक्ति नहीं।
जी।
मतलब ऐसा है कि जिस पपीते के फल से पेपेन निकाला जाता है उसको पकने के बाद आम आ, मतलब जो कंज्यूमर है जो खरीदते हैं वो नहीं जान सकता कि इससे पेपेन निकाले।
जी। जी।
और चूँकि आम के आम और गुठली के दाम वाली बात हुई तो पेपेन एक महत्वपूर्ण कह दीजिए कि हम लोग कहते हैं कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का जितना उपयोग है जैसे दांत की फिलिंग के लिए, पपीता वैसे ही विटामिन ए का बहुत महत्वपूर्ण स्रोत है।
जी। जी।
तो औषधि क्षेत्र में, मेडिसिनल क्षेत्र में पपीते के पेपेन का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है।
जी, जी।
तो किसान भाई क्या करें कि जब पपीता मैच्योर बट अनराइप, मतलब कहते हैं कि लाल नहीं हुआ है, पकना पीला नहीं हुआ है, लेकिन बिल्कुल हरा होकर मैच्योर हो गया है, मतलब बिल्कुल तैयार हो गया है, लेकिन पकने वाला है।
जी। जी, जी। जी। जी।
उस समय किसान भाई क्या करें कि ये अंगूठे के थंब के आकार की, मतलब दो से तीन सेंटीमीटर का ऊपर के क्षेत्र में हल्का चीरा लगाएँ।
हाँ जी।
जैसे पपीते के पौध से पपीता जुड़ा है, वहाँ पर हल्का चीरा लगाएँ और नारियल की खटोली या स्टेनलेस स्टील के बर्तन या लो कह दीजिए कि कांच के जार में किसान भाई वो उस लेटेक्स को इकट्ठा कर सकता है।
जी। जी, जी। जी। जी।
और ताजुब है सोनम जी कि लेटेक्स का रेट काफ़ी अधिक है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मतलब
जी। जी, मार्केट में उसका बहुत ज़्यादा दाम है और यदि हमारे किसान भाई चाहें तो इससे अधिक से अधिक लाभ ले सकते हैं।
बिल्कुल। तो और उत्पादन में कोई नुकसान नहीं होना है। तो किसान भाइयों को इसी तरीके से बहुत सारे छत्तीसगढ़ के किसान नहीं जानते हैं, लेटेक्स निकालते नहीं हैं, पेपेन निकालते नहीं हैं।
जी, जी, जी। जी।
लेकिन मैं किसान भाइयों को सलाह दूंगा कि किसान भाइयों, आपको अगर आमदनी और अधिक लेनी है तो पेपेन ज़रूर निकालें और कुछ नहीं करना है, चीरा लगाना है और उस पेपेन को इकट्ठा करना है।
जी। जी। जी, जी।
इकट्ठा करने के बाद कहते हैं कि हम लोग उसको ड्राइंग की प्रक्रिया, मतलब छायादार जगह में सुखाना है, छायादार, एकदम डायरेक्ट सन में नहीं सुखा सुखाना है, छायादार जगह में सुखाना है।
जी। जी।
और जब वो पपड़ी के रूप में तैयार हो जाए या केक के रूप में तैयार हो जाए, उसके बाद ओपन मार्केट में किसान भाई बेच सकते हैं।
जी। जी।
तो पेपेन का काफ़ी अधिक रेट है, अस्सी हज़ार रुपया किलो से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपया किलो तक के पेपेन मिलता है।
जी, जी।
तो इस तरीके से किसान भाई डबल फ़ायदा कमा सकते हैं।
जी। अ, डॉक्टर साहब, मेरा आपसे अंतिम सवाल है कि आप हमारे किसान भाई को क्या संदेश देना चाहेंगे?
जी। चूँकि ये खेती बाड़ी में उद्यानिकी का बहुत ज़्यादा प्रभाव है और उद्यानिकी बिना कृषि का कह दीजिए कि मूल जो है वो उद्यानिकी है।
जी।
तो मैं ये कहूँगा कि पपीते एक वर्षीय फल है।
जी। जी।
इसके साथ साथ अन्य जो एक वर्षीय फल है जैसे स्ट्रॉबेरी है, अनानास है, केला है।
जी।
साथ में सोनम जी की उद्यानिकी फसल में क्या है, फसल पत चक्र परिवर्तन करने का मौका मिलता है।
जी, जी, बिल्कुल।
जैसे अपन धान लगाते हैं, उसके बाद क्या होता है कि धान के बाद जो वर्षा आधारित खेती है उसमें दूसरे फसल लोग नहीं लेते।
जी। जी।
मैं ये कहूँगा कि भाई दीपावली के बाद आप धान की कटाई करो, उसके बाद कद्दू वर्गीय फसल जैसे कुमड़ा है, लौकी है, गिलकी है, तोरई है, आप उसी पानी में, आपके पास सिंचाई की व्यवस्था नहीं है फिर भी आप उसी पानी में लगा सकते हो।
जी, जी। जी।
वैसे ही पपीते के बीच में अगर किसान भाई चाहें तो हल्दी अदरक आसानी से लगा सकते हैं।
जी।
तो किसान भाई अधिक आमदनी के लिए ज़मीन का समुचित उपयोग करें और ज़्यादा से ज़्यादा फसल लगाए और क्रॉप रोटेशन को, फसल चक्र परिवर्तन को किसान भाइयों को अपनाना चाहिए।
जी, जी। जी।
यही मैं संदेश देना चाहूँगा।
जी डॉक्टर साहब, आपने पपीते की खेती के संबंध में हमें अनेक-अनेक जानकारियां दी और निश्चित तौर पर आपकी जानकारी से हमारे किसान भाइयों को लाभ मिलेगा। आपने इतना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
जी धन्यवाद।
जी, एक नए विषय और नई नई जानकारियों के साथ फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए आप बने रहे ग्लिप्स डॉट इन के साथ।
For more information, log on to www.glibs.in.